OROP के ऊपर साल की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी खुशखबरी। देखिए C N B C TV news media के माध्यम से ONERANKONEPENSION के ऊपर पूरी अपडेट निकल करके आ चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैबिनेट की जो मीटिंग हुई है उसका आउटकम जारी हुआ है। और ये देखिए, ये 26 अप्रैल 2023 की न्यूज़ है। यहाँ पर 26 अप्रैल को ये पूरा का पूरा जो है खाका जारी हुआ है, शाम के साढ़े सात बजे के लगभग ये जारी हुआ है। तो मैं आपको बताऊंगा कि सरकार ने क्या फैसला लिया है कि ONERANKONEPENSION का पैसा कितने समय में कैसे देंगे या फिर नहीं देंगे, वो पूरा इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा। साथ ही में यहाँ पर एक नया न्यूज़ भी निकल के आया कि अब सैनिक अस्पतालों में भी हो सकेगा आयुष्मान कार्ड से इलाज। तो इसके ऊपर क्या खबर है सैनिक अस्पताल की, वो भी हम जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल जल्दी से फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है, उसके बगल में एक छोटी घंटी भी होगी, दोनों को दबा लीजिए आज ही, ताकि आने वाले समय में आपको OROP एरियर वेलफेयर जैसी तमाम न्यूज़ सबसे पहले सही सटीक फ्री में मिल सके। चलिए न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं, सब कुछ बारीकी से समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है 26 अप्रैल के शाम को यहाँ पर जो है, अ, पूरा इन्फॉर्मेशन जो है कैबिनेट मीटिंग जो हुई उसके बाद बाहर आ गई ONERANKONEPENSION के regarding. Cabinet approve, uh, uh, payment of arrear under ONERANKONEPENSION revision, यानी कि जो ONERANKONEPENSION revision जो कि 1 जुलाई 2019 से पेंडिंग था उसका फाइनल मोहर लग चुका है और पूरी जानकारी जो है इसमें लिखी हुई है। तो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ कि क्या-क्या यहाँ पर कहा गया है। सबसे पहले कहा गया है इसके अंतर्गत कि cumulative amount paid as arrear to date is about 6000 crore out of total, यानी 28,000 करोड़ रुपए में से जो टोटल पूरा है उसमें से 6,000 करोड़ रुपए अभी फ़िलहाल जो है एरियर का यहाँ पर दिया जाने वाला है। साथ ही में यहाँ पर किया गया है कि एस्टिमेटेड फाइन, अ, फाइनेंस इम्प्लीकेशन जो होगा पेमेंट ऑफ पेंडिंग एरियर, अ, जो है यहाँ पर वो होगा यहाँ पर लगभग 22,000 करोड़, क्योंकि यहाँ पर 28,000 करोड़ में से 6,000 तो अभी दे दिया जाएगा और जो 22,000 करोड़ रुपए है वो 28 फरवरी 2024 तक आपको पता है जैसा कि मिल जाएगा सभी भूतपूर्व सैनिक जितने भी OROP-2 के अंतर्गत यहाँ पर लाभार्थी हैं। इसके अलावे सरकार ने यह भी फैसला लिया कि वो जो है यहाँ पर क्या, अ, जो है नर्सिंग कॉलेजेस वगैरह बनाएगी और साथ में नर्सिंग कॉलेज जो है वो यहाँ पर एग्जिस्टेंस, अ, मेडिकल कॉलेज जो है वहाँ पर बनाया जाएगा। तो ये तो अलग बात रही, लेकिन हमारी जो मेन मुद्दे की बात है कि सरकार ने यहाँ पर फाइनल मंजूरी दे दी है। पूरी यहाँ पर ऑफिशियल न्यूज़ आ चुकी है कि 6000 करोड़ रुपए अभी जारी होगा लगभग और बाकी जो 22,000 करोड़ रुपए वो 28 फरवरी तक जो है सभी के खाते में आ जाएगा। तो ये एक बड़ी जानकारी, बड़ी इन्फॉर्मेशन थी आप तमाम भूतपूर्व सैनिकों के लिए। इसी टाइप की और भी इन्फॉर्मेशन जानकारी के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।